जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। तो दोस्तों, इंडियन नेवी के एयर डिफेंस का सबसे बड़ा ताकत है barak 8 missile, जो इंडियन नेवी के हर एक मॉडर्न जहाजों में लगाया जा रहा है और जो हर तरीके के दुश्मन के मिसाइल से लेके दुश्मन के एयरक्राफ्ट और अनमैन एरियल व्हीकलों को मार गिरा सकता है। पर क्या आप लोगों को पता है कि barak 8 missile असल में कितना ताकतवर है और इसका कौन कौन सा वेरिएंट भारत द्वारा इस्तेमाल किया जाता है और इन मिसाइलों के जो अलग अलग वेरिएंट है इसमें क्या डिफरेंसेस है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को barak 8 missile के बारे में डिटेल में बताऊंगा और साथ में इन मिसाइलों के अलग अलग वेरिएंट का क्या कैपेबिलिटी है और क्या पर्पोज में इसे इस्तेमाल किया जा रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, ये जो barak 8 सिस्टम है इसे कई कई जगह में LRSAM भी कहा जाता है और ये असल में एक मीडियम रेंज के ship borne air defence system है जिसका इस्तेमाल क्रूज मिसाइल, एयरक्राफ्ट और अन्य एरियल टारगेटों को तबाह करने के लिए किया जा सकता है। इन सिस्टमों में मिसाइल के अलावा battle management, command control, communication और इंटेलिजेंस सिस्टम तो रहता ही है, साथ में वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों के द्वारा इसका इंटरसेप्टर मिसाइलों को दागा जाता है। मिसाइल को गाइड करने के लिए मल्टी फंक्शनल surveillance, ट्रैकिंग और गाइडेंस सिस्टम है और टोटल सिस्टमों के द्वारा barak 8 missile या फिर barak 8 ER इंटरसेप्टरों को लॉन्च किया जा सकता है जो 360 डिग्री में काम करता है। अब यहाँ पे इन मिसाइलों को लेकर सबसे बड़ा सवाल ये है कि barak 8 missile के असल कितने वेरिएंट है। दोस्तों, बेसिकली अगर देखा जाए तो barak 8 missile के टोटल 3 वेरिएंट है, जिनमें सबसे प्रमुख या फिर बोले तो इसका बेस वेरिएंट को हम barak 8 AMD या फिर LRSAM के नाम से जानते हैं। ओरिजिनली इस तरीके के इक्विपमेंटों को नेवी के जहाजों में इस्तेमाल करने के लिए डिजाइन किया गया था और इसका इस्तेमाल इजरायली नेवी और इंडियन नेवी द्वारा किया जाता है, जबकि इसका एक लैंड बेस्ड वर्जन मतलब आर्मी और एयरफोर्स के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले वर्जन को तैयार किया गया है जिसे हम mrsam मतलब medium range surface to air missile के नाम से जानते हैं। और इन मिसाइलों के एक्सटेंडेड रेंज वर्जन या फिर बोले तो barak 8 ER असल में इसका सबसे अधिकतम रेंज वाला मिसाइल सिस्टम है, जबकि इसके अलावा कई कई जगहों में barak 8 MX नामक एक मिसाइल वेरिएंट का भी बात कहा जाता है जिसे एक मॉड्यूलर वर्जन कहा जा रहा है और इसे ऐसे डिजाइन किया जा रहा है कि इसका इस्तेमाल नेवी के अलावा लैंड बेस्ड फोर्सेस के द्वारा भी समान रूप से किया जा सके। दोस्तों, barak 8 strategically vulnerable missile system है जिसका इस्तेमाल हर तरीके के हवाई खतरे को न्यूट्रलाइज करने के लिए किया जा सकता है। इसके पास all-weather डे और नाइट कैपेबिलिटी है और इसका मल्टीपल साइमल्टेनियस एंगेजमेंट सिस्टम इसे एक ऐसा कॉम्प्लेक्स सिस्टम बनाता है कि ये एक ही साथ में कई सारे टारगेटों को ट्रैक और उसे निशाना बना सकता है। और barak 8 MX मिसाइलों को लेकर कहा जा रहा है कि ये एक्सटेंडेड रेंज मिसाइलों के जैसे शॉर्ट, मीडियम और लॉन्ग तीनों रेंज में ही समान रूप से कारीगर होगा। barak 8 मिसाइलों को इंडिया और इसराइल के द्वारा ज्वाइंटली बराक 1 मिसाइलों को रिप्लेस करने के लिए डेवलप किया गया है। पर दोस्तों, समय के जरूरत को देखते हुए इन मिसाइलों में खाली रिप्लेसमेंट कैपेसिटी को नहीं रखा गया है, बल्कि इसके अलावा कई सारे उन्नतिकरण किया गया है, जैसे कि इन मिसाइलों के पास अब दुश्मन के एयरक्राफ्टों के अलावा मिसाइलों को मार गिराने का क्षमता है, जबकि state of the art phase array multi functional radar का इस्तेमाल की वजह से ये मिसाइल लो ऑब्जर्वेबल ऑब्जेक्टों को भी ट्रैक कर सकता है।
जबकि इसके अलावा मिसाइलों में two way data link, flexible command and control system भी इस्तेमाल किया गया है, जिसकी वजह से ये साइमल्टेनियसली एक से अधिक टारगेट को ट्रैक करता है। टू वे डेटा लिंक की वजह से एक तरफ जहां पे command and control system के द्वारा टारगेट रिलेटेड डेटा को मिसाइल तक भेजा जा सकता है, तो वहीं पे मिसाइल के रेडारों के जानकारी भी command and control system तक पहुंच सकता है। और इसमें जो रेडार का इस्तेमाल किया गया है, संभावित ऐसे ताकतवर और आधुनिक जनरेशन के रेडार दुनिया के किसी भी अन्य इस कैटेगरी के मिसाइल के पास नहीं है। दूसरे तरफ इसका दिन और रात में हर एक वेदर में ऑपरेट होने का जो क्षमता है वो भी इसे काफी खास बनाता है। जबकि वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम में तैनात होने के वजह से ये 360 डिग्री में किसी भी तरफ से आने वाले टारगेट को बिना समय नष्ट किए ही तबाह करने का क्षमता रखता है। इवन दोस्तों कई कई जगहों में तो Barak 8 मिसाइलों को दुनिया के सबसे घातक तरीन एंटीशिप मिसाइलों को रोकने का भी कैपेबल कहा जाता है। मतलब मेरा यहाँ पे कहना है ब्रह्मोस मिसाइल को लेके। वैसे अगर देखे तो ऐसा कभी भी होने वाला नहीं है कि ब्रह्मोस मिसाइल को Barak 8 का सामना करना पड़े, पर कहा जाता है कि दुनिया के ये सबसे ताकतवर मिसाइलों को भी 500 मीटर के डिस्टेंस में भी रोकने का क्षमता Barak 8 missile के पास है। दोस्तों Barak 8 के नेवल वेरिएंट के पास 70 से 100 किलोमीटर तक टारगेट को निशाना बनाने का क्षमता है, जबकि इसे बेसिकली एंटीशिप क्रूज मिसाइल को ही काउंटर करने के लिए डिजाइन किया गया है। इसके अलावा इसमें इस्तेमाल होने वाले E L M two two four eight M F start active electronic scan array radar इसे इतना कैपेबल बनाता है कि ये पॉइंट डिफेंस के रूप में भी इस्तेमाल हो सकता है। दूसरी तरफ एम आर सैम मतलब medium range surface to air missile जो इंडियन एयरफोर्स और आर्मी के लिए डिजाइन किया जा रहा है, वो भी लगभग इतने ही रेंज के मतलब 70 से 100 किलोमीटर रेंज में टारगेट को निशाना बना सकता है। लेकिन यहाँ पे इसका मेन पर्पोज दुश्मन के क्रूज मिसाइल को रोकना है। जबकि इसके अलावा aircraft, unmanned aerial vehicle, helicopter और संभावित शॉर्ट रेंज के बैलिस्टिक मिसाइलों को भी रोकने का क्षमता इन मिसाइलों के पास है। पर एक्सटेंडेड रेंज मिसाइलों के पास इससे कई अधिक गुना क्षमता मतलब करीबन 150 किलोमीटर दूर तक टारगेट को निशाना बनाने का क्षमता है। और दोस्तों एक्सटेंडेड रेंज वर्जन और Barak 8 के नॉर्मल वर्जन में खाली डिफरेंस इसके रेंज कैपेबिलिटी को लेके ही है, जबकि परफॉर्मेंस दोनों मिसाइलों का लगभग सेम है। वहीं पे इन वेरिएंटों के अलावा Barak 8 मिसाइलों को लेके यह भी खबर आ रहा है कि संभावित इसका एक एयर टू एयर वेरिएंट भी तैयार हो सकता है। कई सारे देश दुनिया में ऐसे सरफेस टू एयर मिसाइलों को एयर टू एयर मिसाइल के रूप में तब्दील कर चुका है और इसके सक्सेस को देखते हुए ही संभावित आने वाले समय में Barak 8 missile का एक एयर टू एयर वर्जन भी हमें देखने को मिले। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इंडिया के पास फिलहाल अपना खुद का beyond visual range air to air missile मतलब अस्त्र मिसाइल है, लेकिन माना जा रहा है कि अगर इसराइल Barak 8 मिसाइलों को एयर टू एयर मिसाइल में तब्दील करेगा तो इसका संभावना इंडियन एयरफोर्स में भी बढ़ सकता है। अब दोस्तों सवाल ये भी है कि अगर Barak 8 missile को एयर टू एयर मिसाइल में कन्वर्ट किया जाता है तो इससे इंडियन एयरफोर्स को क्या फायदा मिल सकता है। तो दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इंडिया द्वारा ऑलरेडी बड़े संख्या में Barak 8 का इस्तेमाल किया जा रहा है और ये को डेवलपमेंट होने की वजह से इंडिया के कई सारे कंपनियों में भी इसके अलग अलग पार्ट्स का भी निर्माण किया जाता है और इंडिया में पूरा का पूरा मिसाइल को भी तैयार किया जाता है। मिसाइल में एक एक्सटेंड एक्टिव सीकर भी है जो इस मिसाइल को काफी आसानी से एयर टू एयर मिसाइल में कन्वर्ट करने में भी मदद करेगा। जबकि जो टू वे डेटा लिंक का इस्तेमाल किया गया है वो भी लगभग इसी तरीके का मदद करेगा जो मिसाइल में बिना कोई बड़े तब्दीली का एयर टू एयर मिसाइल में कन्वर्ट करने के लिए काफी बेहतरीन है।
इवन इसराइल के साथ ज्वाइंट डेवलपमेंट होने की वजह से इसका इस्तेमाल इंडियन एयरफोर्स के डीआरडीओ एवैक्स या फैल्कॉन एवैक्स के द्वारा गाइड करते हुए भी किया जा सकता है। जबकि Barak 8 मिसाइलों को इस तरीके से बनाया गया है कि ये करीबन 80 जी के दबाव को झेल सकता है, जो अमेरिका के सबसे ताकतवर मिसाइल मतलब एमराम मिसाइल के तुलना में भी करीबन दुगना है, जो इसे एक बेहतरीन ऐसा मिसाइल बना सकता है संभावित जो दुनिया के किसी भी और देश के पास ना हो। इवन इसके अलावा इसमें 60 किलोग्राम के वॉरहेड इस्तेमाल करने का मतलब भी ये है कि इसके वार कभी खाली नहीं जाएगा। दोस्तों, मिसाइल का लंबाई करीबन साढ़े चार मीटर और वजन करीबन 275 किलोग्राम होने का मतलब ये भी है कि ये specifically beyond visual range air to air missile की तुलना में काफी ज्यादा भारी या काफी ज्यादा बड़ा भी नहीं है। दूसरी तरफ इसका आकार इतना भी नहीं है कि इसे आसानी से एफजीएफए जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों के इंटरनल वेपन बे में लगाया ना जा सके। मतलब अगर इसे एयर टू एयर मिसाइलों में कन्वर्ट किया जाता है तो इंडियन एयरफोर्स के बड़े आकार के एयरक्राफ्ट और फ्यूचर के कुछ स्पेसिफिक एयरक्राफ्टों में इसे कैरी करने का क्षमता भी होगा। और अगर रूल के हिसाब से देखा जाए तो किसी भी सरफेस टू एयर मिसाइल को अगर एयर टू एयर मिसाइल में कन्वर्ट किया जाता है तो इसका रेंज करीबन तीन गुना हो जाता है। मतलब Barak 8 missile को अगर एयर टू एयर मिसाइल में कन्वर्ट किया जाएगा तो इसका रेंज 200 किलोमीटर से भी अधिक होगा। और ऑलरेडी एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी होने के वजह से और ज्वाइंट डेवलपमेंट होने के वजह से इन मिसाइलों को काफी इकोनॉमिकली बनाया जा सकता है, मतलब तुलनामूलक रूप में ये काफी सस्ता हो सकता है। पर दोस्तों यहाँ पे बात यह है कि इंडिया द्वारा खुद का beyond visual range air to air missile का निर्माण किया जा चुका है, जिसे हम अस्त्र के नाम से जानते हैं और इसके कई सारे वेरिएंट के ऊपर भी बात हो रहा है। और संभावित इसके एवैक्स किलर मतलब 300 किलोमीटर से अधिक रेंज के मिसाइल भी भारत अपने बलबूते पे बना ले। इवन भारत का एक संकल्प यह भी है कि आने वाले समय में मिसाइल के टेक्नोलॉजी के मामले में भारत पूरा पूरी आत्मनिर्भर होना चाहता है और संभावित इसी वजह से इंडिया और किसी फॉरेन कंट्री के साथ ऐसे महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट में आगे ना बढ़े। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।